आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Online Exams Taiyari पर। दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube channel पर नहीं हैं तो आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ में जो बेल आइकन बनता है उसे प्रेस करने के बाद जो ऑल का ऑप्शन बनता है उसे सेलेक्ट ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि जो भी मैं नया वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर द्वारा आयोजित दोस्तों जो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की भर्ती है उसके बारे में मैं मॉडल पेपर में करवाऊंगा। और दोस्तों ये मॉडल पेपर पहला है और दोस्तों इसमें जो परीक्षा का पैटर्न है वही सेम का सेम वही पैटर्न रहने वाले हैं और वही पिचासी क्वेश्चन करवाऊंगा। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, जिससे कि इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त हो सके। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो दोस्तों किस वाक्य में है? पहला वाक्य है ढूंढ खड़ा हुआ है। बी ऑप्शन है हम सिनेमा देखते हैं। तीसरा ऑप्शन है रजनी ने गीत गाया। और चौथा ऑप्शन है मोहन पानी पी रहा है। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन है, यानी कि ढूंढ खड़ा है इस वाक्य में अकर्मक क्रिया है। अगला क्वेश्चन है, किस वाक्य में संबंधवाचक सर्वनामिक विशेषण है? तो दोस्तों किस वाक्य में है? पहला वाक्य है कोई आदमी मिलने आया है। दूसरा वाक्य है यह किताब हटा दो। तीसरा वाक्य है जिस काम को करना न हो उस पर चिंतन मूर्खता है। चौथा वाक्य है इसे नहीं उस पुस्तक को निकालो। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन है, यानी कि जिस काम को करना न हो उस पर चिंतन मूर्खता है, इसमें संबंधवाचक सर्वनामिक विशेषण है। अगला क्वेश्चन है, नास्तिक में कौन सा समास है? तो दोस्तों कौन सा समास है? पहला ऑप्शन है तत्पुरुष, बी ऑप्शन है द्विगु, तीसरा ऑप्शन है बहुव्रीहि और चौथा ऑप्शन है द्वंद्व। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन है, यानी कि नास्तिक में तत्पुरुष समास है। अगला क्वेश्चन है, किस शब्द में तत्पुरुष समास है? तो दोस्तों कौन से शब्द में है तत्पुरुष समास? पहला ऑप्शन है आजन्म, दूसरा ऑप्शन है घनश्याम, तीसरा ऑप्शन है अनिच्छा और चौथा ऑप्शन है तिरंगा। तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा इसका? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि आजन्म में तत्पुरुष समास है। अगला क्वेश्चन है, किस शब्द में बहुव्रीहि समास है? तो दोस्तों किस शब्द में है? पहला ऑप्शन है मेघनाद, दूसरा ऑप्शन है सप्ताह है, तीसरा ऑप्शन है यश प्राप्त, चौथा ऑप्शन है हस्तलिखित। तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि मेघनाथ में बहुव्रीहि समास है। अगला क्वेश्चन है, अपना हाथ जगन्नाथ लोकोक्ति का सही अर्थ है। तो दोस्तों क्या होगा इस लोकोक्ति का सही अर्थ? पहला ऑप्शन है ईश्वर से साक्षात्कार करना, दूसरा ऑप्शन है ईश्वर के समक्ष हाथ फैलाना, तीसरा ऑप्शन है अपना काम स्वयं द्वारा ही संपन्न करना उचित होता है, और चौथा ऑप्शन है अपने हाथ में ईश्वर की मूर्ति देखना। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका आंसर होगा तीसरा ऑप्शन है, यानी कि अपना हाथ जगन्नाथ लोकोक्ति का सही अर्थ है अपना काम स्वयं द्वारा ही संपन्न करना उचित होता है। अगला क्वेश्चन है, यद्यपि में कौन सी संधि है? तो दोस्तों कौन सी संधि है यद्यपि में? पहला ऑप्शन है यण संधि, दूसरा ऑप्शन है व्यंजन संधि, तीसरा ऑप्शन है विसर्ग संधि और चौथा ऑप्शन है दीर्घ संधि। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, यानी कि यद्यपि में यण संधि है। अगला क्वेश्चन है, दिग्दर्शक में कौन सी संधि है? तो दोस्तों कौन सी संधि है? पहला ऑप्शन है विसर्ग, दूसरी ऑप्शन है वर्दी, तीसरा ऑप्शन है अयदि और चौथा ऑप्शन है व्यंजन संधि। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा चौथा ऑप्शन है, यानी कि दिग्दर्शन में व्यंजन संधि है। अगला क्वेश्चन है, मनोहर में कौन सी संधि है? तो दोस्तों कौन सी संधि है? पहला ऑप्शन है वर्दी संधि, दूसरा ऑप्शन है व्यंजन संधि, तीसरा ऑप्शन है विसर्ग संधि और चौथा ऑप्शन है गुण संधि। तो दोस्तों कौन सा राइट आंसर होगा इसका? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन, यानी कि मनोहर में विसर्ग संधि है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो दोस्तों कौन सा शब्द शुद्ध है? ऐसा क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है पूजनीय, दूसरा ऑप्शन है पूजनीय, तीसरा ऑप्शन है पौराणिक और चौथा ऑप्शन है निरपराध। तो दोस्तों कौन सा राइट आंसर होगा इसका? इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन, यानी कि निरपराध, जो कि शुद्ध शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो दोस्तों कौन सा शब्द शुद्ध है? इसमें दिया गया पहला है सन्मुखी, दूसरा है सम्मुख, तीसरा है सम्मान, चौथा है संहार। तो दोस्तों कौन सा राइट आंसर होगा इसका? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन, यानी कि सम्मुख, जो कि शुद्ध शब्द है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रमांक में सभी शुद्ध हैं? यानी कि इन ऑप्शनों में दो दो शब्द दिए गए हैं, तो ये ऑप्शन देखना है कि ये दोनों शब्द शुद्ध है। पहला में है आशीर्वाद और अनुकूल, दूसरे में है निरीक्षण और कृपालु, तीसरे में एक और साप्ताहिक चौथे में आजीविका और आशीर्वाद। तो दोस्तों कौन सा राइट आंसर होगा इसका? इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन है, यानी कि आजीविका और आशीर्वाद, ये सही है, ये आशीर्वाद गलत है। अगला क्वेश्चन है, अपने पैरों कुल्हाड़ी मारना मुहावरे का सही अर्थ है। तो दोस्तों क्या सही अर्थ है इसका? पहला ऑप्शन है कठिन कार्य करना, दूसरा ऑप्शन है अपना नुकसान स्वयं ही करना, तीसरा ऑप्शन है कुल्हाड़ी से पैरों को काट लेना और चौथा ऑप्शन है पैरों से असंभव कार्य करना। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन, यानी कि अपना नुकसान स्वयं ही करना। अगला क्वेश्चन है, चलू भर पानी में डूबना मुहावरे का सही अर्थ है। पहला ऑप्शन है नदी में डूब जाना, दूसरा ऑप्शन है लज्जा को पानी में डुबो देना, तीसरा ऑप्शन है नदी से चलू भर पानी निकालना और चौथा ऑप्शन है लज्जा के मारे मुंह नहीं दिखाना। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन है, यानी कि लज्जा के मारे मुंह नहीं दिखाना। अगला क्वेश्चन है, अधजल गगरी छलकत जाए लोकोक्ति का सही अर्थ है। पहला ऑप्शन है दूसरों के सामने ज्यादा बोलने वाला, दूसरा ऑप्शन है अल्पज्ञ व्यक्ति ज्ञान ही डींग ज्यादा हाँकता है, तीसरा ऑप्शन है अत्यधिक ज्ञानी होना और चौथा ऑप्शन है घड़े से जल को गिराना। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है, यानी कि अल्पज्ञ व्यक्ति ज्ञान की डींग ज्यादा हाँकता है। अगला क्वेश्चन है, अतिवृष्टि शब्द का सही विलोम है। तो दोस्तों कौन सा है इसका विलोम? पहला ऑप्शन है बंजर, दूसरा ऑप्शन है अनावृष्टि, तीसरा ऑप्शन है शुष्क और चौथा ऑप्शन है बहुवृष्टि। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन, यानी कि अतिवृष्टि का सही विलोम है अनावृष्टि। अगला क्वेश्चन है, वक्र शब्द का सही विलोम है। पहला ऑप्शन है रिजु, दूसरा ऑप्शन है टेढ़ा, तीसरा ऑप्शन है तिरछा और चौथा ऑप्शन है क्षुद्र। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है, यानी वक्र का सही विलोम है टेढ़ा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बाल का पर्यायवाची नहीं है? पहला ऑप्शन है कच्च, दूसरा ऑप्शन है सिखी, तीसरा ऑप्शन है कुंतल और चौथा ऑप्शन है अलक। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है, यानी कि बाल का पर्यायवाची कच्छ भी है, कुंतल भी है और अलक भी है, लेकिन सिखी नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिखी, यानी कि दूसरा ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कर्षण का पर्यायवाची नहीं है? पहला ऑप्शन है राजीव, दूसरा ऑप्शन है माधव, तीसरा ऑप्शन है केशव और चौथा ऑप्शन है मोहन। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि कर्षण का पर्यायवाची राजीव नहीं है, माधव भी है इसका पर्यायवाची, मोहन भी है इसका पर्यायवाची और केशव भी है इसका पर्यायवाची। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो दोस्तों शुद्ध वाक्य का चयन करना है। पहला ऑप्शन है, मोहन जानता है कि शायद उसका मित्र बीमार है। दूसरा ऑप्शन है, पंडित नेहरू का राष्ट्र आभारी है। तीसरा ऑप्शन है, खाली बैठने के बजाय आप काम करें। और चौथा ऑप्शन है, भैंस का ताकतवर दूध होता है। तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट है? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन है, यानी कि खाली बैठने के बजाय आप काम करें। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध वाक्य का चयन करना है। पहला ऑप्शन है, उसने प्राण की बाजी लगा दी। दूसरा ऑप्शन है, दहेज की लेन देन बहुत बुरी रिवाज है। तीसरा ऑप्शन है, एक फूलों की माला ले आइए। और चौथा ऑप्शन है, वह महल पीले पत्थरों से बना है। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन, यानी कि वह महल पीले पत्थरों से बना है, ये वाक्य शुद्ध है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, यानी कि शुद्ध वाक्य का चयन करना है। पहला ऑप्शन है, तुम्हें मुझसे नहीं भगवान से क्षमा मांगनी चाहिए। दूसरा ऑप्शन है, गत माह वह अपने घर ही रहेगा। तीसरा ऑप्शन है, आम के डाल पर पकने की आशा है। और चौथा ऑप्शन है, मैं सुबह जल्दी स्नान लेता हूँ। तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि तुम्हें मुझसे नहीं भगवान से क्षमा मांगनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में निजवाचक सर्वनाम नहीं है? तो दोस्तों किस वाक्य में नहीं है? पहला ऑप्शन है, वह अपने आप ही विद्यालय गया। दूसरा ऑप्शन है, मैं अपना काम स्वयं करता हूँ। तीसरा ऑप्शन है, किन किन का नाम सूची में नहीं आया। चौथा ऑप्शन है, वह स्वतः ही समझ जाएगा। तो दोस्तों कौन सा राइट आंसर होगा इसका? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन है, यानी कि किन किन का नाम सूची में नहीं आया। अगला क्वेश्चन है, तेते पांव पसरिए जेते लंबी शोर में कौन सा सर्वनाम है? ए ऑप्शन है संबंधवाचक, दूसरा ऑप्शन है पुरुषवाचक सर्वनाम, तीसरा ऑप्शन है प्रश्नवाचक सर्वनाम और चौथा ऑप्शन है निजवाचक सर्वनाम। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि संबंधवाचक सर्वनाम है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में सर्वनाम का भेद नहीं है? तो दोस्तों किसमें नहीं है? पहला ऑप्शन है पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा ऑप्शन है निजवाचक सर्वनाम, तीसरा ऑप्शन है संबंधवाचक सर्वनाम और चौथा ऑप्शन है अस्तित्ववाचक सर्वनाम। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि पुरुषवाचक सर्वनाम में भेद नहीं है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में अघोष व्यंजन नहीं है? पहला है क, दूसरा ऑप्शन है य, तीसरा ऑप्शन है थ और चौथा ऑप्शन है फ। तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन, यानी कि अघोष व्यंजन ये नहीं है और ये तीनों तो क्या है, अघोष व्यंजन है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में प्रेरणार्थक क्रिया है? पहला ऑप्शन है रमा ने राधा से पत्र लिखवाया, दूसरा ऑप्शन है युवक टहल रहा है, तीसरा ऑप्शन है राम ने अमरूद खरीदे, चौथा ऑप्शन है रमजान रोजे रखता है। तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन, यानी कि रमा ने राधा से पत्र लिखवाया। अगला क्वेश्चन है, जब दो या दो से अधिक क्रियाएं मिलकर किसी पूर्ण क्रिया को बनाती है तब कौन सी क्रिया कहलाती है? तो दोस्तों कौन सी क्रिया कहलाती है? पहला ऑप्शन है सकर्मक क्रिया, दूसरा ऑप्शन है अकर्मक क्रिया, तीसरा ऑप्शन है संयुक्त क्रिया और चौथा ऑप्शन है परिणार्थक क्रिया। तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन, यानी कि संयुक्त क्रिया। अगला क्वेश्चन है, चाय में थोड़ा दूध मिलाओ में किस शब्द में विशेषण है? तो दोस्तों किस शब्द में विशेषण है? पहला है चाय, दूसरा है दूध, तीसरा ऑप्शन है थोड़ा और चौथा ऑप्शन है मिलाओ। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन, यानी कि थोड़ा में विशेषण है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में निश्चित परिणामवाचक विशेषण है? तो दोस्तों किस ऑप्शन में है? पहला ऑप्शन है एक एकड़ जमीन में धान की फसल खड़ी है, दूसरा ऑप्शन है कुछ आटा और मिलाओ, तीसरा ऑप्शन है कोई व्यक्ति आया हुआ है और चौथा ऑप्शन है उस पंखे को साफ करो। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन, यानी कि एक एकड़ जमीन में धान की फसल खड़ी है। अगला क्वेश्चन है, विलोम शब्द के रूप में कौन सा मेल ठीक नहीं है? तो दोस्तों कौन सा नहीं है? पहला ऑप्शन है सार्थक उपयोगी, दूसरा ऑप्शन है दाता याचक, तीसरा ऑप्शन है मनुष्यता पशुता और चौथा ऑप्शन है गहरा और उथल। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि सार्थक और उपयोगी, जो कि आपस में विलोम नहीं है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में स्फूर्ति का विलोम है? पहला ऑप्शन है चुस्ती, दूसरा ऑप्शन है तेज, तीसरा ऑप्शन है आलस्य और चौथा ऑप्शन है निराशा। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन यानी कि आलस्य, जो कि स्फूर्ति का विलोम है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में मछली का पर्याय नहीं है? तो दोस्तों किस क्रम में नहीं है? पहला ऑप्शन है चिकुर, दूसरा ऑप्शन है मकर, तीसरा ऑप्शन है अंडज, चौथा ऑप्शन है मत्स्य। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन यानी कि चिकुर, जो कि मछली का पर्याय नहीं है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में सेना का पर्याय नहीं है? पहला ऑप्शन है अरी, दूसरा ऑप्शन है विभा, तीसरा ऑप्शन है भुजा और चौथा ऑप्शन है चमू। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर?
इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन है, यानी कि चमू जो कि सेना का पर्याय नहीं है। अगला क्वेश्चन है, द्वंद्व समास के दोनों पदों के बीच किस चिन्ह का प्रयोग होता है? पहला ऑप्शन है विराम चिन्ह का, दूसरा ऑप्शन है योजक चिन्ह का, तीसरा ऑप्शन है अर्ध विराम का और चौथा ऑप्शन है अल्प विराम का। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है, यानी कि योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, रू का वर्ण विच्छेद किस क्रम में होता है? तो दोस्तों किस क्रम में होता है? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि आधा र प्लस छोटा ओ इसका वर्ण विच्छेद होता है। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में शुद्ध शब्द है? पहला ऑप्शन है सौंदर्यता, दूसरा ऑप्शन है कविंद्र, तीसरा ऑप्शन है एकत्रित और चौथा ऑप्शन है निहारिका। तो इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन यानी कि सौंदर्यता। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में वाक्य शुद्ध नहीं है? पहला ऑप्शन है बच्चे को चाकू से काटकर गाजर खिलाओ, दूसरा ऑप्शन है कृपया मेरे घर आइए, तीसरा ऑप्शन है वहां लगभग सौ लोग थे, चौथा ऑप्शन है कृपया हमारी मांग भी मान ले। तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन यानी कि बच्चे को चाकू से काटकर गाजर खिलाओ। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का देश सदैव आभारी रहेगा में किस तरह की अशुद्धि है? तो दोस्तों किस तरह की अशुद्धि है? पहला ऑप्शन है वाच्य प्रयोग की अशुद्धि, दूसरा ऑप्शन है पुनरुक्ति की अशुद्धि, तीसरा ऑप्शन है पदक्रम संबंधी अशुद्धि और चौथा ऑप्शन है संयुक्त क्रिया की अशुद्धि। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन है, यानी कि इसमें पदक्रम संबंधी अशुद्धि है। अगला क्वेश्चन है, गर्म दूध लाभदायक होता है में कौन सा विशेषण है? पहला ऑप्शन है संख्यात्मक विशेषण, दूसरा ऑप्शन है गुणवाचक विशेषण, तीसरा ऑप्शन है परिमाणवाचक विशेषण और चौथा ऑप्शन है सर्वनामिक विशेषण। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन यानी कि गुणवाचक विशेषण। दोस्तों अगला पार्ट है अंग्रेजी का, सामान्य अंग्रेजी का। अगला question, identify the correct tense which has been used in this sentence. तो क्वेश्चन है, by the end of this year he will have saved a lot of money. तो दोस्तों इन ऑप्शनों में से कौन सा इसका राइट आंसर होगा? इसका आंसर हो जाएगा चौथा ऑप्शन यानी कि फ्यूचर परफेक्ट टेंस। तो दोस्तों यह वाक्य फ्यूचर परफेक्ट टेंस में है क्योंकि दोस्तों इसमें बताया जा रहा है कि कोई काम फ्यूचर में कब पूर्ण होगा। अगला क्वेश्चन है, which tense is used for an action just completed. तो दोस्तों कौन सा इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट। अगला क्वेश्चन है, Clydes is Khalistan Shakespeare of India. तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन यानी कि इस खालिस्तान के स्थान पर आएगा द.
जब किसी प्रॉपर नाउन को किसी दूसरे प्रॉपर नाउन की उपाधि दी जाती है तो द आता है। अगला क्वेश्चन है, his habits are neutral like that of Khalistan wool. तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसके स्थान पर आएगा? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन यानी कि एन आएगा। ए ई आई ओ यू से शुरू होने वाले सिंगुलर नाउन से पहले एन आता है। अगला क्वेश्चन है, would you have tolerated such humiliation. तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है। तो दोस्तों यह वाक्य प्रश्नवाचक है, इसलिए वुड अपनी जगह पर ही रहेगा। ऑब्जेक्ट सच हिमालयन को सब्जेक्ट बना दे और have have been हो जाएगा और मेन वर्ब समान ही रहेगी, यू को बाई लगाकर लिख देंगे। अगला क्वेश्चन है, let him sing a song. तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है। तो दोस्तों जब एक्टिव में सेंटेंस लेट से स्टार्ट होता है तो पैसिव में भी लेट से स्टार्ट होता है और एक्टिव के ऑब्जेक्टिव को पैसिव का ऑब्जेक्ट बना देते हैं और बी के साथ वर्ब थ्री आता है और एक्टिव के सब्जेक्ट को बाई लगाकर लिख देते हैं। अगला क्वेश्चन है, find out the correctly spelled word. तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन यानी कि एनिवर्सरी। अगला क्वेश्चन है, choice the wrongly spelled word. तो दोस्तों कौन सा इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है। इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है। दोस्तों ये रॉन्ग है और क्योंकि इसमें दो डी आएंगे, A double D I C A T I O N होगा। अगला क्वेश्चन है, he said to me where are you going. तो दोस्तों इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन है, यानी कि he asked me where I was going. तो दोस्तों क्वेश्चन को पॉजिटिव सेंटेंस में बदलने के लिए डब्ल्यू एच वर्ड के बाद हम सब्जेक्ट लेते हैं और ऑब्जेक्ट वाक्य के अनुसार बदलता है। अगला क्वेश्चन है, Manish said that he was busy then. तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन है, यानी कि इनडायरेक्ट स्पीच में डायरेक्ट स्पीच में बदलते समय रिवर्स हो जाता है। अगला क्वेश्चन है इंडिगो नाउन्स। दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है, यानी कि नेटिव। तो दोस्तों इंडिगो नाउन नेटिव दोनों का अर्थ स्वदेशी ही होता है, यानी कि ऐसा शब्द का चयन करना है कि दोनों शब्दों का अर्थ सेम ही हो। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेटिव।
अगला क्वेश्चन है अम्बेटेशन। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है, यानी कि डिसायर। अगला क्वेश्चन है लिटरली, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि फिगेटिव। अगला क्वेश्चन है टोपन का राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन है, यानी कि इल्यूजन। अगला क्वेश्चन है टोपन, तो दोस्तों टोपन का अर्थ होता है काल्पनिक। तो दोस्तों इन चार ऑप्शनों में से क्या राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन, जिसका अर्थ होता है व्यवहारिक। अगला क्वेश्चन है बीइंग परसेंट एवरी वह है, तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा इसका? इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन है, इसका राइट आंसर होगा ओमनी परसेंट। तो इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है सर्वव्याप्त। अगला क्वेश्चन है someone who does not like to work, तो दोस्तों इनमें से कौन सा राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन, यानी कि लेजी। इसका मतलब क्या होता है? आलसी। अगला क्वेश्चन है choice the gender of following nouns. पहला है बैचलर, तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन है, यानी कि ए व बी दोनों में माइंड स्पेंटर होता है। तो दोस्तों माइंड भी दे रखा है और इसमें क्या दे रखा है? स्पेंटर भी दे रखा है। फ्रॉम द गिवन वर्ड्स, तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन, यानी कि ऑब्स्क्योर। अगला क्वेश्चन है most people love sweater in the above sentence, most is an, तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है, यानी कि मोस्ट पीपुल की संख्या को बता रहा है, इसलिए इसलिए यह एडजेक्टिव ऑफ नंबर है। अगला क्वेश्चन है she bathed in the river, तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है, यानी कि इंटरेस्टिव वर्ब, यानी कि अकर्मक क्रिया के बाद ऑब्जेक्ट नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है which of the following word is a transitive verb, तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन, यानी कि किल। तो दोस्तों वर्ब किल ट्रांसिटिव वर्ब है जो अपने साथ ऑब्जेक्ट लेती है। अगला क्वेश्चन है we should Khalistan pips system, तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है the sun spent Khalistan and spelling, तो दोस्तों कौन सा राइट आंसर हो जाएगा इसका? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है आई खालिस्तान रिलीव्ड द स्क्रीट, तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है you Khalistan percent at the Wedding of your younger sister last year. तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा चौथा ऑप्शन, यानी कि मस्ट हैव बीन। अब दोस्तों अगला पार्ट है राजस्थान संस्कृति एवं बोलियां। अगला क्वेश्चन है मारवाड़ म्यूरल्स के लेखक कौन है? तो दोस्तों कौन है इसके लेखक? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन, यानी कि रामावतार अग्रवाल हैं। अगला क्वेश्चन है राजस्थान के किस ऐतिहासिक स्मारक को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है? पहला ऑप्शन है जंतर मंतर वेधशाला, दूसरा ऑप्शन है तारागढ़ का किला, तीसरा ऑप्शन है आमेर की हवेलियां और चौथा ऑप्शन है हवा महल। तो दोस्तों कौन सा राइट आंसर होगा इसका? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि जंतर मंतर वेधशाला को शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है गीत गोविंद सागर का संबंध निम्नलिखित में से किस चित्र शैली से है? पहला ऑप्शन है ढूंढाड़, दूसरा ऑप्शन है मारवाड़, तीसरा ऑप्शन है किशनगढ़ और चौथा ऑप्शन है मेवाड़। इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन, यानी कि मेवाड़ से है। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा कूट सुमेलित है? एक तरफ दे रखा पर्यटन स्थल और दूसरी तरफ दे रखा है जिला। पहला ऑप्शन है भाकर माता गढ़ मंदिर जोधपुर में, दूसरा ऑप्शन है वीरात्रा माता मंदिर बाड़मेर में और तीसरा ऑप्शन है कामका है के तीन दरवाजे अजमेर में, चौथा ऑप्शन है बूढ़ा तीर्थ का सूर्य मंदिर जो कि कोटा में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि बाकर माता गढ़ मंदिर जो कि जोधपुर में है। अगला क्वेश्चन है राजीव गांधी जनजातीय विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की जा रही है? पहला ऑप्शन है भीलवाड़ा, दूसरा ऑप्शन है बारां, तीसरा ऑप्शन है बांसवाड़ा और चौथा ऑप्शन है कोटा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन, यानी कि बांसवाड़ा में है। अगला क्वेश्चन है कथोड़ी जनजाति किस जिले में पाई जाती है? तो दोस्तों किस जिले में पाई जाती है? पहला ऑप्शन है उदयपुर, दूसरा ऑप्शन है जोधपुर, तीसरा ऑप्शन है झालावाड़ और चौथा ऑप्शन है अजमेर। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन, यानी कि अजमेर में। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने यार दोस्तों और मित्रों के पास से शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहन मिल सके और मैं आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो प्रोवाइड करने का प्रयास कर सकूं। दोस्तों आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, जिससे कि इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त हो सके। अगला क्वेश्चन है विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? तो पहला ऑप्शन है रामचरण जी, बी ऑप्शन है धाना जी, तीसरा ऑप्शन है कृष्णदास पेहारी और चौथा ऑप्शन है जाम्बो जी। तो इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन, यानी कि जाम्बो जी। अगला क्वेश्चन है आदिवासियों के कुंभ किस मेले को कहा जाता है? पहला ऑप्शन है सुरसुरा का मेला, दूसरा ऑप्शन है बेणेश्वर का मेला, तीसरा ऑप्शन है बाणगंगा का मेला और चौथा ऑप्शन है पुष्कर का मेला। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर?
इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है, यानी कि आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है बेणेश्वर मेला जो कि डूंगरपुर में लगता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से महीने में तीज का त्योहार मनाया जाता है? पहला ऑप्शन है श्रावण, दूसरा ऑप्शन है चैत्र, तीसरा ऑप्शन है माघ और चौथा ऑप्शन है वैशाख। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन है, यानी कि तीज श्रावण महीने में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, गिद्दड़ नृत्य का संबंध किस स्थान से है? पहला ऑप्शन है ढूंढाड़, दूसरा ऑप्शन है शेखावाटी, तीसरा ऑप्शन है मारवाड़ और चौथा ऑप्शन है वांगड़। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन है, यानी कि गिद्दड़ नृत्य का संबंध शेखावटी से है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नृत्य के साथ झांझ नामक वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों कहां पर किया जाता है? पहला ऑप्शन है गौरी नृत्य, दूसरा ऑप्शन है कच्ची गोड़ी नृत्य, तीसरा ऑप्शन है तेरह ताली नृत्य और चौथा ऑप्शन है बम नृत्य। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन यानी कि कच्ची गोड़ी नृत्य। अगला क्वेश्चन है, किशनगढ़ चित्रकला शैली के संरक्षक सावंत सिंह की मृत्यु कहाँ हुई थी? पहला ऑप्शन है वृंदावन में, दूसरा ऑप्शन है आगरा में, तीसरा ऑप्शन है किशनगढ़ में और चौथा ऑप्शन है जोधपुर में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन यानी कि वृंदावन में। अगला क्वेश्चन है, कुदरत सिंह या कुंदन सिंह को किस हस्तकला में महारत के लिए पद्मश्री से अलंकृत किया गया है? पहला ऑप्शन है कपड़े की छपाई, दूसरा ऑप्शन है ब्लू पोट्री, तीसरा ऑप्शन है मीनाकारी कला, चौथा ऑप्शन है पीतल पर मुरादाबादी काम। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन यानी कि मीनाकारी कला के लिए। अगला क्वेश्चन है, रमजोल आभूषण मध्य का मारवाड़ में शरीर के किस भाग से संबंधित है? पहला ऑप्शन है नाक, दूसरा ऑप्शन है पैर, तीसरा ऑप्शन है अंगुली और चौथा ऑप्शन है कमर। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन यानी कि पैर। अगला क्वेश्चन है, डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है? पहला ऑप्शन है मेवाती, दूसरा ऑप्शन है ढूंढाड़ी, तीसरा ऑप्शन है बांगड़ी और चौथा ऑप्शन है मारवाड़ी। तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन यानी कि बांगड़ी बोली जाती है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि हमारे इस वीडियो का बेनिफिट आप अपने दोस्तों को भी दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का पश्चिम से पूर्व देशांतरीय विस्तार है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा चौथा ऑप्शन यानी कि उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्व से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर। अगला क्वेश्चन है, फुलवारी की नाल स्थित है। पहला ऑप्शन है उदयपुर में, दूसरा ऑप्शन है कोटा में और तीसरा ऑप्शन है बूंदी में, चौथा ऑप्शन है राजसमंद में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन यानी कि उदयपुर में है। अगला क्वेश्चन है, ऊंट की चोरी निहुरे निहुरे मुहावरे का अर्थ है, पहला ऑप्शन है जान जोखिम में डालना, दूसरा ऑप्शन है बड़े काम छिपकर नहीं किए जा सकते, तीसरा ऑप्शन है उद्दंड व्यक्ति की दुष्टता और चौथा ऑप्शन है किसी की वस्तु किसी दूसरे को देना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा दूसरा ऑप्शन, यानी कि बड़े काम छिपकर नहीं किए जा सकते। अगला क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला ऑप्शन है पीली भूरी रेतीली मिट्टी राजस्थान में मुख्यतः भीलवाड़ा व चित्तौड़गढ़ जिले के कुछ भागों में पाई जाती है। बी ऑप्शन है पीली भूरी मिट्टी के लगभग 100 से 150 सेमी नीचे चूना मिश्रित मिट्टी मिलती है। स ऑप्शन है पीली भूरी रेतीली मिट्टी उपजाऊ होती है, अतः यह मिट्टी कृषि कार्यों के लिए ठीक रहती है। तो दोस्तों कौन कौन से कथन इसके राइट आंसर होंगे? इसका राइट आंसर होगा तीसरा ऑप्शन, यानी कि ए कथन और सी कथन राइट है। अगला क्वेश्चन है और आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, पालना किस खनन के लिए जाना जाता है? पहला ऑप्शन है तांबा, दूसरा ऑप्शन है कोयला, तीसरा ऑप्शन है चांदी, चौथा ऑप्शन है सोना। तो दोस्तों क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, यानी कि पालना जो कि कोयला खनन के लिए जाना जाता है। तो दोस्तों ये थे आज के राजस्थान हाईकोर्ट से संबंधित चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों के लिए मॉडल पेपर से संबंधित जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, और दोस्तों यही पैटर्न जो कि आपके एग्जाम में रहने वाला है। तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें, जिससे कि इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त हो सके। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।